तो चलिए इसे बनाना हम सुरू करते हैं, मैंने एक बाव लिया है, इसमें हम एक कप बेशन लेंगे, इसपून अजवाइन लेंगे, नमक स्वाथ के अंसाल लेंगे, टेबल इसपून हम ऑईल लेंगे, मोयन को हम अच्छी तरह सभी मिक्स कर देंगे, इसमें हम थोड़ा प और यह टाइट डो हमने बनाया है, और देखिए पानी बहुत थोड़ा सा लगा इसको गूतने के लिए, बेसा नहीं तो इसमें ज्यादा पानी नहीं लगता है, तो आप बहुत ही समहल करके थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके, इस तरह से आप बनाएंगे, ताकि अच्छ पूपफ कर लेंगे, ख 好रे लेंगे, बना नहीं और लाया बना ली तरह से आपस में चिपके ना, अब इनको हम साइड में रख देंगे और एक लोगी को लेकर के हम इस तरह से इस तरह हमको सिलेंडर जैसे बनाना है यह हमारे हाँ हर तारिक अतीज में बनती हैं सेव खुर्मा जिसके गुड़ पारे बोलते हैं यह सब बनते हैं माता पारवती जी को और संकर भवान को चड़ाते हैं सब वही मैं बना रही हूँ इस तरह से देखो इस तरह से मैं सभी सेव बना लूँगी मैंने एक लोई ली है अब इसको हम थोड़ा से दूसरे सेप में बनाएंगे इस तरह से हम लंबाई में बना करके इसे अब हम फोल्ड करते जाएंगी इस तरह से चकोली टाइप की कि अधर हम दबा देंगे कुछ हम इस तरह से भी बनाएंगे कि हमने बेशन के सभी सेव बना लिए हैं और चकोली भी बना लिए तो चलिए इने अब हम फ्राई करते हैं इसमें हम सबसे पहले चकोली को फ्राई करेंगे देगे चकोली भी हमारी बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गई है तो इने हम निकाल लेंगे और अब हम सेव फ्राई करेंगे इन्हें आप हमेशा बना कर खाईए यह बहुत अच्छे बहुत टैस्टी बनते हैं हम पलट लेंगे दोनों तरह से अलट पलट करके हम अच्छी तैसे फ्राई कर लेंगे तो देगी सेव भी हमारे बहुत अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं तो अभी नहीं हम निकाल लेंगे अच्छी बनके तयार है हमारी बहुत हिलाज बहुत ही टेस्टी हमारी बेशन की सेव चकोली आई होपके आप सब को बहुत पसंद रहेगी तो आप मेरे चैनल को लाइक के सब्स्क्राइब बने तक इमारे अच्छी रेस प्ले के आती रहूं तो मैं मिलती हूं आपने झालबू पर बाध में थाण तक है तो एंदू भाईन मिलते हूं ब्हां को वारे नियुंए जे अझायल